अब मिलते हैं जमाई राजा की सासू माँ यानी कि पापिया से, जिनकी मुलाकात जल्द ही अपने जमाई राजा से होगी और उसके बाद इनका हो जाएगा जीना हराम। फिलहाल तो पापिया अपने किरदार में ढलने की पूरी तैयारी कर रही हैं। आइए जानते हैं इनसे इनके किरदार के बारे में और कैसा लग रहा है वापस जी टीवी पर आकर।
मैं बहुत खुश हूँ एंड एक्साइटेड तो हूँ ही, इतना अच्छा शो मिला है और मैं मेन नेगेटिव लीड कर रही हूँ तो बहुत बहुत मज़ा आ रहा है करने में और वेट कर रही हूँ कब टेलीकास्ट हो और कब हमें ऑडियंस का फीडबैक मिले। शो का कॉन्सेप्ट जो है जमाई नंबर वन जो शो का नाम है, उसमें जैसे आपको पता है सास और जमाई में तू तू मैं मैं होती है जो बहुत मज़ेदार होगा और अ, शो का कास्ट भी बहुत अच्छा है और जहाँ तक हमारा कॉन्सेप्ट जाता है ये तो मैं अभी डिस्क्लोज़ नहीं करूँगी, ये आपको देखना पड़ेगा वो मज़ेदार तू तू मैं मैं के लिए। और शूटिंग शुरू हो गई है, हम अभी मज़ेदार सीन्स कर रहे हैं आप लोगों के लिए, तो आप वेट कीजिए और देखिए। ये बहुत ही ट्विस्ट एंड टर्न वाला शो है जहाँ पे मैं बिल्कुल उसे पसंद नहीं करती और मैं नहीं चाहती हूँ कि जो हमारा हीरो है वो मेरी बेटी से शादी करे। हो जाती है शादी और मज़ा तब आता है जब वो हमारे घर आता है जमाई बनकर, तब होती है लड़ाई शुरू और तब होती है मतलब एक्साइटमेंट शुरू। किया तो है बट जॉनर ये नहीं था, नेगेटिव मेरा, मैंने शुरुआत ही नेगेटिव रोल से की थी, उसके बाद पॉजिटिव नेगेटिव, बट ये जो रोल है ये यूनिक है, मतलब डेफिनेटली ऐसा किरदार मैंने पहले नहीं किया जो एक सास, स्ट्रिक्ट सास, मतलब बहुत ही नो नॉनसेंस टाइप सास और रोल में जो है, जो मज़ा है, वो है मैं जो हीरो है उसको एक्सेप्ट ही नहीं करती हूँ और वो आ जाता है मेरे घर में, तो है तो मज़ेदार। मैं अपनी बेटी को लेके बहुत पॉजेसिव हूँ, बहुत पॉजेसिव हूँ और एक अलग साइड भी है मेरे कैरेक्टर का जो आपको शो में दिखेगा, मैं वो डिस्क्लोज नहीं कर सकती, वो इसके लिए आपको देखना पड़ेगा शो। लेकिन जहाँ बेटी की बात होती है, मैं बहुत बहुत पॉजेसिव और बहुत प्यार करती हूँ उससे, दोनों बच्चों से, प्रथम और रिद्धि से। लेकिन रिद्धि से ज़्यादा क्योंकि पहले तो वो लड़की है और मेरे दिल के बहुत करीब है, तो उसको लेके बहुत बहुत मतलब केयरफुल रहती हूँ, बहुत उसको ऐसे मतलब गले से लगा के रखती हूँ। रिद्धि मेरी जान है, ये है। तो आ, मतलब मैं नहीं चाहती हूँ कि रिद्धि किसी से भी शादी करे, क्योंकि ऐसा कुछ इंस्टेंसेस होते हैं ज़िंदगी में जहाँ मुझे चोट लगती है मेरे हस्बैंड से या मानसिक चोट, तो मैं मैं नहीं चाहती हूँ कि उसकी शादी हो और मैं होने भी नहीं देती। तो ये आगे जाके पता चलेगा कि क्या होता है। नहीं, नॉट एग्जैक्टली, बट बहुत uh, सालों के बाद मैं ऐसा कैरेक्टर कर रही हूँ, बहुत चैलेंजिंग तो है डेफिनेटली। इससे पहले काफ़ी शोज़ में मैं सिर्फ पॉजिटिव मदर किया करती थी, किया है मैंने, तो वो चेंज ओवर थोड़ा सा डिफ़िकल्ट था, क्योंकि एक होता है ना, आप पॉजिटिव करते करते और नेगेटिव, मैं ज़्यादा प्रेफर करती हूँ नेगेटिव रोल करना, क्योंकि उसमें खेलने का बहुत ऑप्शन होता है। तो हाँ, थोड़ा सा डिफ़िकल्ट था पहले पहले, बट अभी सब ठीक है। डिफरेंट तो है, ऐसा लुक पहले भी हो चुका है, बट बहुत साल पहले। बट ये जो मतलब dressing and hair style and basically हमारा सिंधी फैमिली है, चोटवानीज, तो एक्सट्रीमली रिच, बहुत बहुत पैसे वाले हैं हम लोग, तो साड़ियाँ और लोग और सब कुछ बहुत एक्सक्लूसिव है, तो बहुत डिफरेंट है ये लोग। They are wonderful, just wonderful. Abhishek is a darling, so is Simran. दोनों इतने अच्छे हैं कि मतलब एक दो दिन में ही हमारी इतनी अच्छी दोस्ती हो गई, टचवुड, कि बहुत मज़ा आता है। और अभिषेक तो सच में ही बहुत बहुत अच्छा लड़का है, बहुत ही अच्छा लड़का है, तो बहुत मज़ा आता है दोनों के साथ। फैंस को यही कहूँगी कि please watch our show, it is different, it is amazing and बहुत मज़ा आएगा आप लोगों को। बस देखिए और फीडबैक ज़रूर दीजिएगा।
हम तो लेकर ही आते हैं आपकी ज़िंदगी में 24/7 एंटरटेनमेंट। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, कमेंट देके अपनी राय ज़रूर दें। ऐसे ही एक्सक्लूसिव कंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आप यही वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो करें और साथ ही साथ हमें फॉलो करें अपने व्हाट्सएप पर भी, ताकि आप ना मिस करें एंटरटेनमेंट का कोई भी अपडेट।